नॉर्मल है?
जी, वही डर जो हम अभी बात कर रहे थे, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
लक्ष्मी जी, अ, अगर आप Menopause हो चुका है तो अ, कोई खास बात नहीं, अगर आता है तो आपको बालों को नज़रअंदाज करना पड़ेगा, पर उसके अलावा जो कॉस्मेटिक प्रोसीजर मेथड्स हैं वो अपना सकती हैं। पर मोर देन that अपना मूड एलिवेट करिए, मूड खराब करने की कोई, कोई मतलब नहीं है। अपने आप को एक हेल्दी रूटीन में डालिए। एक वो आ, कहते हैं कि तीन टाइप के प्रिवेंशन लेवल्स हैं। प्राइमरी प्रिवेंशन यानी कि जो Menopause होने से पहले किया जाता है, जिसमें कि आप अपना लाइफस्टाइल, अपना चल खाने पीने का ढंग ऐसा रखें कि आप जैसे कि योगा कर रहे हैं, रेगुलर मेडिटेशन कर रहे हैं, आप अपना डायरी लिखें, कोई मूड स्विंग्स को ठीक करने के लिए आप टीवी देखें, अपने जो भी प्रोग्राम्स हैं जो अच्छे लगते हैं, या अपनी कोई हॉबीज कल्टीवेट कर लें जो आपकी आप मेनोपॉजल एज में कर सकती हैं।
जी। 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 जी।
और बाद में अगर ये सब प्रॉब्लम्स आती हैं तो आप अपना डॉक्टर को मिलके कॉस्मेटिक करेक्शन करा लें एंड अपने डाइट में थोड़े से फाइटोइस्ट्रोजेंस जैसे कि जिसमें होते हैं green leafy vegetables, soybean and tofu, इनको आप अपनी डाइट में इनकॉर्पोरेट कर लें तो उससे फर्क पड़ जाएगा।
जी। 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 हम हम बात कर रहे थे कि Menopause को लेकर कई महिलाएं डिप्रेशन में चली जाती हैं, उसे हैंडल करने के लिए कुछ काउंसलिंग वगैरह भी दी जाती है?
काउंसलिंग वगैरह दी जाती है, मतलब कि Menopause जो होता है वो 60 पे होता है, अराउंड 50 टू 50 के आसपास जो सिम्टम्स आते हैं वो 60 तक लेडीज में डिप्रेशन में होने का चांस हो जाता है, क्योंकि एक तो हेल्थ नीचे चली गई, आप जॉब से बाहर आ गए या जो भी वर्किंग है, आपके बच्चों बच्चे इंडिपेंडेंट हो गए, आपका घर पे भी उतना रोल नहीं रहता।
जी। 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 जी।
सो इसलिए ये डिप्रेशन के कारण है।
जी।
अगर आप अपना एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखते हैं right from 30 years down the line, यानी कि 35-40 साल पे ही अगर आप अपने आप को बदल लें, अपना लाइफस्टाइल सुधार लें, तो 60 साल या 50 इयर्स पे आपको वो Menopause की तकलीफ नहीं होगी।
जी। ji. जी। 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 सुधार लें। जी। जी। जी।
इसी के लिए एक हमारी सोसाइटी ने एक क्लब का नियोजन किया हुआ है।
जी।
It is a national level club, इसको क्लब 35 प्लस कहते हैं।
ji. जी। जी। क्या किया जाता है? कुछ अवेयरनेस क्रिएट बनाने के लिए कुछ किया जाता है?
हाँ, ये एक लेडीज का जैसे किटी पार्टीज होती हैं, उसमें ये हेल्थ अवेयरनेस क्लब है, इसमें कोई किसी से पैसे नहीं लिए जाते।
जी। जी। जी।
इस क्लब में हम एनरोल करते हैं लेडीज को और रेगुलर इंटरवल्स पे डिफरेंट हेल्थ रिलेटेड टॉपिक्स पे अवेयर करते हैं।
जी। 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 जी।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि औरतों को यही नहीं पता कि हम कैंसर को प्रोन है और कोई भी अपना पैप स्मीयर नहीं कराता।
जी। जी।
किसी को नहीं पता कि पैप स्मीयर जो टेस्ट है कैंसर से बचने के लिए, वो हमें 21 साल की उम्र से करना शुरू करना चाहिए।
जी। जी। तो इस बारे में जागरूकता फैलाई जाती है।
Exactly.
जी, हमारे साथ हमारी एक कॉलर है, उन्होंने हमारी एक दर्शक है, उन्होंने ईमेल के जरिए क्वेरी भेजी है। वो पल्लवी गोयल है लुधियाना से। वो जानना चाहती हैं कि आवाज में भी बदलाव आ जाते हैं, उन्होंने कहीं पढ़ा था कि आवाज बदल जाती है Menopause के बाद, पोस्ट Menopause.
थोड़ी सी आवाज बदल जाती है, जैसे कि मैंने कहा मैस्कुलिन हो जाता है इंसान, तो वो थोड़ा सा एंड्रोजन ज्यादा होने के कारण थोड़ी सी आवाज भारी हो जाती है, पर वो नॉर्मल है, नॉर्मल है, वो सबके साथ होना है।
जी। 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 हीन भावना के शिकार ना हो, ऐसी चीजों को लेकर सबके साथ होना है।
सो, जितना आप ज्यादा सोचोगे उतना ज्यादा महसूस करोगे।
जी, चर्चा जारी रहेगी।
सो, इसलिए बेटर।
फिलहाल यहाँ वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम जानेंगे कि Menopause से जुड़े कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं और उन्हें कैसे हैंडल किया जाए। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है हेल्पलाइन में। ब्रेक से पहले हमने डॉक्टर भल्ला से Menopause को हैंडल करने के तरीकों पर चर्चा की और अब हम जानेंगे कि Menopause से जुड़े कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं। लेकिन उससे पहले डॉक्टर भल्ला, मैं एक चीज जानना चाहूंगी। आपने बताया Menopause के सिम्टम्स के बारे में, काफी पहले शुरू हो जाते हैं Menopause के सिम्टम्स, तो Menopause की जो स्टेज है वो आने तक कितना अंतराल होता है बीच में, यानी सिम्टम्स कब शुरू हो जाते हैं और कितने समय तक रहते हैं?
ये हर इंडिविजुअल के साथ डिफरेंट होता है।
जी।
ये किसी किसी लेडीज में Menopause होने के बाद शुरू होते हैं, किन किसी किसी में दो से पाँच साल पहले शुरू हो जाते हैं, जो कि आप मूड वेरिएशन, Hot फ्लशेस और Night स्वेट्स की बात कर रही हैं, ये सब कई साल पहले भी शुरू हो जाते हैं, दो साल, तीन साल, पाँच साल भी पहले शुरू हो जाते हैं किसी किसी में, और ये साथ साथ पीरियड्स होने के बाद तक चलते हैं।
जी। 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 जी।
इसको प्री पेरी मेनोपॉजल पीरियड या क्लाइमेट्रिक पीरियड भी कहा जाता है।
जी। जी। हमने प्रीमेच्योर Menopause की बात की थी पहले, अब हम बात करेंगे कि देर से भी शुरू हो सकते हैं। उसमें था कि पहले अगर ये Menopause की अवस्था आ जाए, लेकिन क्या देर से भी आ सकती है Menopause की अवस्था?
देर से आ सकती है, देर से
जी, आपने बताया जैसे 45 से 55 तक की ये एज है जिसमें होती है Menopause,
एग्जैक्टली जब वो 50 से बियॉन्ड कभी भी पीरियड्स चलते हैं, दे रिक्वायर इवैल्यूएशन।
तो जी।
पीरियड्स का नॉर्मल पैटर्न होता है।
जी।
जब Menopause होने वाला होता है, या तो वो तीन तरह से पीरियड्स बंद हो सकते हैं आपके, या तो वो एब्रप्टली बंद हो जाएंगे, या आपका नॉर्मल फ्लो होगा और दिन मतलब एक महीने की जगह तीन तीन महीने पे आएंगे, और अगर वो ऐसा भी हो सकता है कि उनका फ्लो कम हो जाए, आए वो महीने के महीने।
जी। जी, जी। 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 जी।
ये तीन तो नॉर्मल पैटर्न है।
जी।
इसके अलावा कोई भी पैटर्न, जैसे कि अगर आपकी कंटिन्यूअस ब्लीडिंग चल रही है, जितना नॉर्मल पांच दिन चलती थी, चार दिन चलती थी, या अगर दस दिन चल रही है, This is wrong.
जी। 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 जी।
अगर बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है, ये भी रॉन्ग है।
जी। जी।
और ये अगर चीज आपकी 50 के बियॉन्ड या 50 के आसपास है कि नहीं, इसका मतलब आपको इवैल्यूएट कराना चाहिए, क्योंकि कैंसर ऑफ एंडोमेट्रियम का तादाद बहुत हाई है आजकल, और इन इन लेडीज को जरूर अपना चेकअप कराना चाहिए।
तो ये माना जाएगा कि Menopause देर से हुआ है। जी। कराना चाहिए। जी। जी। यानी देर से होने के पीछे ये कारण हो सकते हैं, Menopause की स्टेज देर से शुरू होने के पीछे ये कारण हो सकते हैं कि कैंसर भी हो सकता है।
Menopause देर से होने का ये कहना कि भाई ये नॉर्मल है आपके लिए, इससे पहले कैंसर का इवैल्यूएशन मैंडेटरी है, जिसमें कि हम अल्ट्रासाउंड करते हैं, और अगर अल्ट्रासाउंड नॉर्मल आ जाता है, जिसको हम इंटरनल अल्ट्रासाउंड, ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड कहते हैं, वो कराना चाहिए।
जी। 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 जी।
अगर वो नॉर्मल आता है तो आप थोड़ी देर के लिए वेट कर सकते हो फॉर अबाउट टू थ्री मंथ्स, और अगर नॉर्मल नहीं आता है तो फर्दर टेस्ट, जिसको कि हम हिस्टेरोस्कोपी डीएनसी कहते हैं, वो कराना मैंडेटरी बनता है।
जी। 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 जैसे आपने बताया कि जल्दी प्रीमेच्योर Menopause के पीछे का जेनेटिक कारण भी हो सकते हैं, तो क्या लेट होने के पीछे भी जेनेटिक कारण हो सकते हैं?
दैट मैं ये कहना चाह रही हूँ कि 50 तक हम देते हैं कि टाइम हिंदुस्तान में, क्योंकि 47 हम एवरेज एज मानते हैं, तो 50 तक हम टाइम देते हैं कि आपके पीरियड्स बंद हो रहे हैं, वो अगर आप कहते हो कि, कि अगर बंद हो गए हैं या आपका अगर नॉर्मल पैटर्न है और बंद हो रहे हैं, वी don't care.
जी। जी। एवरेज, हाँ जी। वो नेचुरल Menopause माना जाता है। हाँ जी। हाँ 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 जी।
अगर आपका पैटर्न अबनॉर्मल है, It requires evaluation.
जी। Ji. Late Menopause की कुछ कॉम्प्लिकेशंस और भी हो सकते हैं अगर लेट हुआ है किसी को तो उसके आगे जाकर कॉम्प्लिकेशंस।
Late में कैंसर जो मैं आपको बता रही हूँ, एंडोमेट्रियल कैंसर बहुत हाई इंसिडेंस है। लेट Menopause का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण है वो यही है कि लेट Menopause एंडोमेट्रियल कैंसर का एक प्री रिक्विजिट है।
जी। जी। हम्म। जी, हमारे साथ हमारी एक कॉलर जुड़ रही है, तनुजा भारद्वाज है रोपड़ से। जी तनुजा जी, हेल्पलाइन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या है आपका सवाल?
डॉक्टर मुझे ना Hot फ्लैशेस की काफ़ी प्रॉब्लम रहती है। कभी कभी इनकी वजह से रात को सोते वक्त आंखें खुल जाती हैं। मैं काफ़ी चिड़चिड़ी भी रहने लगी हूँ। मुझे ठीक से भूख भी नहीं लगती आजकल। क्या मुझे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है?
जी, इन्हें ट्रीटमेंट की जरूरत है क्या?
तनुजा, अगर आपको ये सब सिम्टम्स हो रहे हैं, आपकी एज क्या होगी?
Around forty seven years.
47 years. Tanuja ji, अगर ये आपको डिस्ट्रेस करते हैं सिम्टम्स तो डेफिनेटली इनकी, इनको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। But before you start any medical treatment, मेरी आपसे एक गुजारिश है कि आप जो हम हेल्थ प्लान्स हैं उसको फॉलो करें। जैसे कि आप अपना डाइट को ठीक करें, जिसमें कि आप अपने फैट्स को, फ्राइड को और शुगरी प्रोडक्ट्स को ना खाएं, स्पाइसी फूड ना खाएं, कोक कैफीन को ना खाएं, एंड उसकी high fibre and plenty of fruits incorporate करें, बहुत सारा पानी पीजिए और कैल्शियम और मिल्क की तादाद बढ़ा लें। अगर इसके और साथ में जो इंपॉर्टेंट है वो है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज करने से कई सारे हार्मोन्स सेटल हो जाते हैं और आपको you will start feeling good. अगर नहीं ठीक होता है और आपकी लाइफ डिस्ट्रेस करता है तो ये जरूर ट्रीटेबल कंडीशन है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं, आप आके इलाज करा सकती हैं।
डॉक्टर भल्ला, जैसे अभी तनुजा जी ने भी पूछा कि अगर सिम्टम्स बहुत ज्यादा गंभीर हो जाएं, जैसे कि Hot फ्लैशेस की प्रॉब्लम है, अगर बहुत ज्यादा गंभीर हो, इलाज कैसे किया जाता है? एक तो आपने बताया कि डाइट में अपना कंट्रोल करें, एक्सरसाइज करें, इसके अलावा डॉक्टरी इलाज क्या है?
इलाज के लिए साइट, इसके अलावा डॉक्टरी इला, इलाज में नॉन हार्मोनल दवाइयां हैं, जैसे कि आयुर्वेदिक मेडिकेशंस आती हैं जो कि हर्बल मेडिकेशंस हैं जो आप ले सकते हैं, which have no hormone into it.
जी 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 जी
जब अगर आप एक आते हैं ईस्ट्रोजन, सिंथेटिक ईस्ट्रोजन की प्रोडक्ट जिसको कहते हैं हम टिबोलोन, वो भी दिया जाता है शॉर्ट टर्म के लिए, इनफैक्ट दो साल पांच साल तक के भी लोग देते हैं।
जी जी जी
बट जो भी आप ट्रीटमेंट देना चाहें, it it has before we start hormones, ये आपको इंश्योर करना है कि आपके बाकी टेस्ट्स नॉर्मल हैं, क्योंकि हर हार्मोन को स्टार्ट करने से पहले, जिसको हम हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसको हम ईस्ट्रोजन देना चाहते हैं, उन लोगों को एक पर्टिकुलर सेट ऑफ इन्वेस्टिगेशंस करा के ही शुरू किया जाता है।
ji जी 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 जी, एचआरटी थेरेपी, इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हैं क्योंकि काफी बातें हैं इसके बारे में कि जी
एचआरटी एचआरटी थेरेपी जितना शुरू में दिया जाता था उतनी तादाद में अभी नहीं दिया नहीं, नहीं दिया जाता।
जी आजकल नहीं दिया जाता। जी
उसका कारण ये है कि एचआरटी से कई सारे केसेस में ब्रेस्ट कैंसर आया था आया था।
जी। हो सकता है, संभावना जी, अच्छा।
दो अब दोबारा स्टडीज़ जो आई हैं उनमें कहा गया है कि इतना ज़्यादा जितना डिपिक्ट किया गया उतना ज़्यादा नहीं है वन इन फाइव थाउज़ेंड में ही आया है पर वो वैसे भी ब्रेस्ट कैंसर का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है।
जी। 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 जी।
सो एचआरटी देने से बढ़ा या नहीं बढ़ रहा यह भी कोरिलेशन जारी है पर जिन लोगों को डिस्ट्रेसिंग सिम्टम्स हैं उनको short term lowest dose possible HRT दी जा सकती है safely for two years with a regular with with a regular checkup.
जी। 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 ji. ji. जी। doctor की निगरानी में। जी आ, हम बात कर रहे थे साइड इफेक्ट्स की क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं? एक तो ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है, इसके अलावा भी कुछ और छोटे मोटे साइड इफेक्ट यानी जी मिचलाना।
जो जब आप कोई भी हार्मोन शुरू करते हैं तो आपको घबराहट होना
जी। जी।
नींद सी आना, उल्टी सी होना, गैस जो इंटेस्ट किसी को डायरिया हो जाता है, किसी को उल्टियां आने लग जाती हैं, उठने का ही नहीं मन करता, कोई सारा रात सारा दिन सोते रहते हैं।
जी। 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 जी।
सो, ये कभी कभी किसी की हड्डियां दुखने लग जाती हैं, बोन्स पेन्स होने लग जाती हैं, लेथार्जी हो जाती है।
जी। जी। जी।
ये सारे सिम्टम्स बहुत कॉमन हैं in those who have to be started on.
जी। जी। जी हमारे साथ हमारी कॉलर जुड़ रही हैं मोहिनी खुराना पानीपत से। जी मोहिनी जी, हेल्पलाइन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या जानना चाहती हैं आप?
Uh, मेरी उम्र 48 इयर्स है और मुझे Menopause का स्टेज मेरा डेढ़ साल पहले आ गया था, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब मुझे थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग होना शुरू हो गई है। So should I consult a doctor?
Mohini ji, yes definitely. अगर डेढ़ डेढ़ साल बाद आपके ब्लीडिंग होती है, हम इसको पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग बोलते हैं।
जी।
Post menopausal bleeding is a very important thing which requires evaluation.
जी।
इनका इवैल्यूएशन करने के लिए सबसे पहले तो गायनोकोलॉजिस्ट को देख के ये डिसाइड करना है कि ब्लीडिंग कहाँ से हो रही है।
जी। जी कुछ और कारण, कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं, यानी कोई बीमारी का संकेत भी हो सकता है ये।
ये इन इससे दो कैंसर्स का स्ट्रॉन्ग एसोसिएशन है, एक सर्वाइकल कैंसर का, एक एंडोमेट्रियल कैंसर का, जो ब्लीडिंग का कारण होते हैं।
जी। जी।
इन हिंदुस्तान में हर सातवीं लेडी में सर्वाइकल कैंसर है।
जी। सर्वाइकल कैंसर का
तो सर्वाइकल कैंसर का पिकअप जनरली हम इस एज में और स्टेज थ्री में कर पा रहे हैं क्योंकि अवेयरनेस ही नहीं है।
जो जी। जी।
लोगों को ये पता ही नहीं है कि हमें पैप स्मीयर करवा के कैंसर सर्विक्स को बचाया जा सकता है और जो वैक्सीन आ गई है जो अनमैरिड गर्ल्स लगवा सकते हैं उसके बारे में जानकारी ही नहीं है।
जी। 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 जी तो Menopause के बाद ब्लीडिंग होना कहीं ना कहीं खतरनाक हो सकता है बहुत ज्यादा, और ये एक आम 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 भी हो सकता है, आम लक्षण भी हो सकता है, या फिर
यूट्रस की यूट्रस का ये आम लक्षण कहने से पहले, कोई भी चीज कहने से पहले कि हाँ ये आपको नॉर्मल है, उससे पहले डेंजरस बीमारियों को रूल आउट कर लेना चाहिए।
जी। जांच करा लेनी चाहिए। जी। जी आखिरी सवाल, पोस्ट मेनोपॉजल स्टेज में किस तरह से अपना ध्यान रखना चाहिए, अपनी सेहत का किस तरह से ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या बदलाव करने चाहिए?
सबसे पहले तो अपनी डाइट को ठीक करिए, अपना लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कहा जाता है कि अपना फूड और मूड को ठीक करिए।
जी। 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 जी।
और फूड को करने के लिए आप अपनी डाइट में आप हाई फाइबर, लो कोलेस्ट्रॉल, खाना खाइए।
जी। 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 जी।
काफ़ी सारा सोयाबीन और पालक और ऐसे सब्जियां include green leafy vegetables, bowl of salad खाइए एंड एक्सरसाइज करिए, खूब सारा दूध पीजिए एंड इसी से आपका काफ़ी हद तक योगा एंड मेडिटेशन का बहुत ज़्यादा रोल है कि आप योगा करें रेगुलर तादाद में, एक तो आपकी एक्सरसाइज भी होगी, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी मूवमेंट की, फ्लेक्सिबिलिटी रहने से आपका, आपको you will feel good, feel good factor से ही आपका मूड ठीक हो जाएगा,
जी। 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 बहुत ज़्यादा रोल है। हम्म। हम्म। जी। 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 ji. जी, साथ ही आप Menopause के कई कॉम्प्लिकेशन से भी बच सकते हैं इतनी अच्छी डाइट लेकर, साथ ही व्यायाम करके नियमित तौर पर।
इससे बच जाएंगे। व्यायाम करके, बिल्कुल योगा करने से आपका फ्रैक्चर्स का इंसिडेंस भी बच।
जी। डॉक्टर भल्ला, आपका हेल्पलाइन में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जी। यानी कुछ अच्छी आदतें अपनाकर, जैसे बैलेंस डाइट लेना और नियमित व्यायाम करने से Menopause को काफी अच्छे से हैंडल किया जा सकता है। अगर आपकी भी हेल्थ से जुड़ी कोई समस्या है तो आप हमें इस पते पर ईमेल कर सकते हैं। पता है helpline at Day and Night News dot com और आप हमें फोन करके भी अपनी हेल्थ से जुड़ी समस्या बता सकते हैं। हमारी फोन लाइंस सोमवार दोपहर 12 बजे से दोपहर 2 बजे तक खुली रहेंगी। हमारा फोन नंबर है zero one seven two five zero four three seven three four. हमारा नंबर आप अपनी टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए हेल्पलाइन में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर हाजिर होंगे एक नई बीमारी के बारे में आपके सवालों के जवाब लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।